Hello friends, welcome to my channel Sahu science classes. तो जैसा कि बच्चों आपको पता है कि लास्ट की वीडियो में हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल की सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें हमने लेंस वाले चैप्टर के, जी हाँ, लेंस वाले चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट Numericals जो कि आपके 2020 में और 2022 में सबसे ज़्यादा आए हैं, हम उन Numericals को सबसे पहले कवर कर रहे हैं और ये हर साल आते हैं, इनके आने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो आइए ये लेंस वाले क्वेश्चंस इनको आज सॉल्व करते हैं अपनी फिजिक्स की न्यूमेरिकल सीरीज में। तो देखिए, सबसे पहला आपका क्वेश्चन दे रखा है वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक। तो सबसे पहले क्या करेगा वो, वो आपको अपवर्तनांक दे देगा। किसके? वायु के सापेक्ष। तो वायु के सापेक्ष दे रखा है, तो मैंने बताया था आपको लास्ट वाली वीडियो में, वायु के सापेक्ष, वायु को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एयर। एयर के सापेक्ष इसका कांच का, कांच को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ग्लास। तो इनका अपवर्तनांक तो ऐसे लिखेंगे, अपवर्तनांक को एन से डिनोट करते हैं, तो सफिक्स में इधर आगे ए और पीछे जी और इधर बीच में एन। तो ए एन जी आपको दे रखा है कितना? तीन बटे दो दे रखा है। कितना दे रखा है? तीन बटे दो दे रखा है। उसके बाद तथा जल का अपवर्तनांक चार बटे तीन है। अब ये जो बोला है, देखो वायु के सापेक्ष बोला है कि वायु के सापेक्ष, अब यहां पर कॉमा, कांच का अपवर्तनांक तथा जल का अपवर्तनांक। तो देखो वायु के सापेक्ष कांच का भी हो गया और जल का, जल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? डब्ल्यू, वाटर। तो ए एन डब्ल्यू भी दे रखा है कितना? चार बटे तीन दे रखा है। ठीक है भाई। अब इसके बाद आता है एक द्वि उत्तल लेंस के वक्र पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं। भाई जो सिंपल उत्तल लेंस होता है ना, उसे ही द्वि उत्तल लेंस कहते हैं। तो इनकी जो वक्रता त्रिज्याएं हैं वो दे रखी है। वक्रता त्रिज्या क्या होती है भाई? ये देखो भाई, ये जो लेंस है, इधर वाला इसका जो सरफेस है वो इधर वाले किसी कांच के पार्ट से मिलकर बना होगा और इधर वाला इधर वाले कांच के पार्ट से मिलकर बना होगा, है ना। तो हम कह सकते हैं कि ये वाला इसकी जो वक्रता, वक्रता केंद्र होगा वो यहाँ पर होगा और इस वाले का, सेकंड वाले का जो वक्रता केंद्र होगा वो यहाँ पर होगा। तो कह सकते हैं कि आर वन राइट साइड होगी और are to left side होगी। तो आर वन तो हमें पॉजिटिव लेनी है और are to कैसी लेनी है? नेगेटिव लेनी है। आई मेरी बात समझ में? तो एक द्विउत्तल लेंस की वक्र पृष्ठों की वक्रता त्रिज्याएं क्रमशः 20 सेंटीमीटर तथा 30 सेंटीमीटर हैं। तो हमें आर वन दे रखी है जो कि है 20 सेंटीमीटर तथा are to दे रखी है जो कि है 30 सेंटीमीटर। बस न्यूमेरिकल में हमें are to कैसी लेनी है? नेगेटिव लेनी है। आ गई मेरी बात समझ में? अब आपको क्या निकालना है? इस लेंस की फोकस दूरी। भाई आपका सबसे पहला काम है, न्यूमेरिकल को अगर आपको इजी करना है तो सबसे पहला काम है कि आपको जो गिवन है उसको सॉल्व कर, उसको लिख लेना है अच्छे से, है ना। अब देखो फर्स्ट पॉइंट निकालना है हमें। फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है? फर्स्ट पार्ट का आंसर वायु में तथा जल में फोकस दूरी ज्ञात करनी है। तो वायु में क्या हो जाएगी? एफ ए हो जाएगी, है ना। पहले तो एफ ए निकालनी है फोकस दूरी, और सेकंड क्या निकालना है आपको? जल में, यानी कि एफ डब्ल्यू निकालना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं अपना सॉल्यूशन। देखिए सबसे पहले आपको फर्स्ट वाला सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें लेंस मेकर फॉर्मूला आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका डेरिवेशन भी मैं अभी आगे कराने वाला हूँ। लेंस मेकर, भाई लेंस मेकर आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, क्या होता है lens maker formula. One upon F is equals to N minus one, one upon R one minus one upon R two, भाई ये फॉर्मूला होता है। अब इसी में क्या हो जाएगा, इसी में भाई जिसमें फोकस दूरी जो भी निकालनी है तुम्हें यहाँ पर वो पुट कर दो, है ना। तो हमें कौन सी फोकस दूरी निकालनी है, हमें निकालनी है एयर में, वायु में। तो one upon F A is equals to, अब वायु में रखा हुआ है लेंस, जब वायु में रखा हुआ है तो उसके बीच में ना कोई जल है, तो वायु है बाहर और अंदर ग्लास है, तो ए एन जी लेंगे हम, है ना। तो एन की जगह पे क्या आ जाएगा, A N G minus one और one upon R one minus one upon R two. आ गई मेरी बात समझ में। अब वैल्यूज पुट कर देते हैं भाई, वैल्यूज पुट करेंगे, ए एन जी की जगह पे क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा, क्या आ जाएगा, थ्री बाई टू आ जाएगा, three by two minus one आ गया। अब वन अपॉन आर वन, तो वन अपॉन आर वन कितना है हमारा, ट्वेंटी है, है ना, कितना है, ट्वेंटी सेंटीमीटर है, तो ट्वेंटी हो गया, minus one upon R two. अब मैंने आपको बताया था कि are to कैसा लेना है आपको, नेगेटिव, तो माइनस का थर्टी हो जाएगा। आ गई मेरी बात समझ में। अब इसे सॉल्व करना है बस, हमें क्या करना है भाई, ये थ्री बाई टू है भाई, एलसीएम कैसे लेते हैं, नीचे वालों को दोनों का मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लाई इधर और इसका मल्टीप्लाई इधर। तो देखो तीन एकम तीन, दो एकम दो, तो ऊपर हो गया थ्री माइनस टू और अपॉन में क्या हो गया, टू हो गया, है ना। और इधर देख लेते हैं, इधर भी एलसीएम लेंगे भाई, इधर एलसीएम लेंगे तो क्या निकल के आएगा, क्या करना है देखो, पहले माइनस माइनस प्लस कर दो, क्या कर दो, माइनस माइनस प्लस कर दो। अब बीस और तीस किस पहाड़े से कट सकते हैं भाई, बीस और तीस, भाई बीस और तीस को ये देखो कि इन दोनों का एलसीएम क्या आएगा, तो एलसीएम बीस और तीस का कितना आएगा, साठ आएगा, क्योंकि साठ इन दोनों के लिए कॉमन हो गया, है ना। बीस और तीस का क्या आ जाएगा, साठ आ जाएगा। अब देखो बीस से ही कितनी बार कटेगा, तीन बार, बीस तिया साठ, तीन लिख दिया, तीन एकम तीन प्लस तीस दूनी साठ, ये तो आपका आता होगा एलसीएम निकालना, है ना भाई। तो देखो हमारा यहीं पे देख लेते हैं, हमारे पास क्या बचा, तीन माइनस तीन में थ्री माइनस टू कितना हो गया, वन, और वन अपॉन टू, तो one upon two into three plus two five और अपॉन में कितना हो गया, सिक्सटी हो गया, है ना भाई। इतना सा सॉल्व करना है आपको, ठीक है। अब क्या हो जाएगा भाई, देखो पाँच से साठ कितनी बार जाएगा, पाँच से साठ काट लो भाई, बारह पंजे साठ होता है, हमने तो ये पढ़ा है, और बारह दूनी कितना हो गया, चौबीस, तो आपका वन अपॉन ट्वेंटी फोर आ गया, है ना। अब देखो भाई ये वैल्यू किसकी चल रही थी, वन अपॉन एफ ए की चल रही थी, चल रही थी कि नहीं चल रही थी, तो हम कह सकते हैं कि वन ऊपर है और ऊपर वन है, है ना भाई, इधर भी वन है और इधर भी वन है, और इधर एफ ए है, इधर चौबीस है, तो हम कह सकते हैं कि F A is equals to कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। तो पहला आंसर हमारा कितना आ गया, F A is equals to twenty four centimetre. I hope आपको ये वाला समझ में आया हो। अब नेक्स्ट चलते हैं एफ डब्ल्यू की तरफ, है ना, जल में लेंस की फोकस दूरी, ठीक है। अब नेक्स्ट निकालते हैं जल में लेंस की फोकस दूरी।
तो सेकंड है आपका जल में। तो हमें क्या निकालना है, अब देखो फॉर्मूला क्या हो जाएगा उसके लिए, F W is equals to. अब यहाँ समझना, यहाँ पे बच्चे दिक्कत खा जाते हैं भाई, इधर तो one upon R one minus one upon R two ही आएगा, जिसको सॉल्व करने पर क्या मिला था, फाइव अपॉन सिक्सटी मिला, डायरेक्ट लिख दूँ फाइव अपॉन सिक्सटी, इतना तो कर सकते हैं भाई, समझ में आ गई होगी मेरी बात। अब इधर देखो, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, एन होता है, एन माइनस वन, हमने यहाँ पर ए एन जी रखा था ऊपर, है ना, ऊपर क्या रखा था, ए एन जी रखा था, लेकिन अब क्या रखेंगे, अब समझना मेरी बात को, अब लेंस वाटर में है, अब लेंस किसमें है, वाटर में है। जब लेंस वाटर में डूबा, डूब गया है तो हम कह सकते हैं एयर का कांटेक्ट तो हट गया, अब किसका है, वाटर, और अंदर ग्लास है, तो वाटर के रेस्पेक्ट में हो जाएगा ग्लास, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, W N G minus one. अब एक और चीज, ऊपर हमने देखा था हमारे पास डब्ल्यू एन जी तो है ही नहीं, हमारे पास क्या है, ए एन डब्ल्यू है, हमारे पास क्या है, ए एन डब्ल्यू है, तो डब्ल्यू एन जी कैसे निकालेंगे भाई हम, तो डब्ल्यू एन जी निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, देखो मेरी बात समझिएगा, हम जानते हैं one N two is equals to क्या होता है, N two upon N one. तो ऐसे ही अगर मैं देखूं कि W N G is equals to क्या हो जाएगा, देखो एन टू ऊपर आ गया था और एन वन नीचे आ गया था, तो मैं कह सकता हूँ एन जी ऊपर आ जाएगा और एन डब्ल्यू नीचे आ जाएगा, और क्योंकि ये दोनों हमेशा किसके रेस्पेक्ट में होंगे, एयर के रेस्पेक्ट में होंगे, तो डब्ल्यू एन जी की जगह पे A N G upon A N W. अब देखो ए एन जी कितना था भाई, ऊपर ए एन जी कितना था, ए एन जी की जगह पे हमने क्या रखा थ्री बाई टू, तो ए एन जी कितना था थ्री बाई टू, तो ऊपर आ गया थ्री बाई टू, और अपॉन ए एन डब्ल्यू कितना है भाई, तो ए एन डब्ल्यू ऊपर देख लेते हैं, ए एन डब्ल्यू है चार बटे में तीन, ठीक है, तो इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, यहाँ पर क्या आ जाएगा चार बटे में तीन। देखो भाई पास वाले का पास वाले से मल्टीप्लाई और दूर वाले का दूर वाले से मल्टीप्लाई, तो चार दूनी कितना हो जाएगा नीचे आठ और तीन तिया नौ, ठीक है, तो हमारा डब्ल्यू एन जी कितना हो गया नाइन अपॉन एट, वो यहाँ पर हम पुट कर देंगे, ठीक है भाई, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा nine upon eight minus one, ठीक है, और इसको भाई पाँच से साठ कितनी बार जाएगा, वन अपॉन ट्वेल्व आ जाएगा इसका आंसर, है ना भाई, क्लियर है, बहुत ही ईजी है, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। देखो अब हमने एलसीएम देखेंगे तो ये इसका मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा, तो नाइन माइनस एट कितना हो जाएगा, नाइन माइनस एट हो जाएगा वन, और वन अपॉन एट है ना, इंटू में वन अपॉन ट्वेल्व और इधर वन अपॉन एफ डब्ल्यू, है ना। अब बारह अट्ठे कितना होता है भाई, छियानवे होता है, तो वन अपॉन नाइन्टी सिक्स। अब देखो ऊपर वन है, ऊपर वन है, ये दोनों बराबर है, तो एफ डब्ल्यू किसके बराबर होगा, नाइन्टी सिक्स के, तो F W is equals to ninety six centimetre. तो हम कह सकते हैं कि हमने एफ ए भी निकाल ली, मतलब जल में भी फोकस दूरी निकाल ली, और हमने एयर में भी, मतलब वायु में भी निकाल ली और जल में भी निकाल ली, ठीक है। आइए इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पे लेके चलते हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो ये भी 2019 में और 2022 में आया और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि आपको दो अलग अलग लेंस दे दिए जाएंगे, एक उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस की फोकस दूरी क्रमशः 10 सेमी व 50 सेमी है, है ना। तो आपको एक उत्तल लेंस की दे दी फोकस दूरी और एक अवतल लेंस की दे दी, दोनों लेंस संपर्क में रखे हैं, है ना। अभी मैं समझाऊंगा कैसे संपर्क में रखे हैं। इस युग्म से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है। अब वस्तु के प्रतिबिंब की आपको स्थिति ज्ञात करनी है। तो देखो भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैं आपको समझा देता हूं, है ना। क्वेश्चन ये कह रहा है ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक उत्तल लेंस, भाई एक उत्तल लेंस है, ये रहा हमारा एक उत्तल लेंस, ठीक है गाइज, एक उत्तल लेंस ले लिया हमने, और एक है हमारा अवतल लेंस। अब ये दोनों संपर्क में रखे हैं, तो भाई अवतल लेंस है तो हम ऐसे करके भी बना सकते हैं, ऐसे करके बना दो डायरेक्ट, है ना। तो एक उत्तल लेंस हो गया और एक अवतल लेंस हो गया, और ये दोनों कांटेक्ट में हो गए, ठीक है। समझ में आ गई मेरी बात, ये दोनों कैसे हो गए, कांटेक्ट में। अब आप एक, आपको एक, एक बात हमेशा याद रखनी है कि उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो हमेशा पॉजिटिव लेनी है, और जो अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है वो हमेशा नेगेटिव लेनी है, अगर वो दोनों एक दूसरे के साथ रखे हुए हैं, ठीक है। अब आता है इसके बाद कि इनकी फोकस दूरियाँ क्रमशः कितनी दे रखी हैं। तो देखो भाई, हम ऐसे करके लिख लेते हैं कि इसकी एफ वन मान ली और इसकी एफ टू मान ली, है ना। तो गिवन लिख लेते हैं सबसे पहले कि गिवन, गिवन मतलब दिया है, है ना, ऐसे करके लिख सकते हैं हिंदी में। तो F one is equals to हो जाएगा टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर दे रखी है, और F two is equals to दे रखा है पचास सेंटीमीटर, मतलब हम कैसे लिख देंगे, माइनस का पचास सेंटीमीटर, ठीक है भाई, ये क्वेश्चन है। इसके बाद उसने बोला है इस युग्म से, क्या बोला है, इस युग्म से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है। तो इस युग्म से, ये युग्म है, टोटल कपल बन गया ये। अब इससे 25 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखी है। अब वस्तु हमेशा कहाँ रखते हैं, हम लेफ्ट साइड रखते हैं। कहाँ पे, लेफ्ट साइड में। तो यहाँ पर कहीं वस्तु रखी हुई है, है ना, ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है यहाँ पर, जो कि कितनी दूरी पर है, इससे 25 सेंटीमीटर की दूरी पर है, ठीक है। अब ये क्या हो गई, यू हो गई, और हमेशा जब लेफ्ट साइड में जो भी चीज़ होती है उसको नेगेटिव लिया जाता है, तो u is equals to minus twenty five centimetre. अब इसने बोला कि वस्तु के प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करो। प्रतिबिंब की स्थिति का मतलब क्या होता है, कभी भी आपसे पूछ ले प्रतिबिंब की स्थिति, तो आपको क्या निकालना है, वी निकालना है कि इमेज बन कहाँ रही है, कितनी दूरी पर बन रही है, है ना। तो देखो इतना ईजी सा क्वेश्चन है और ये आपका दो तीन मार्क्स का आराम से आता है, आप बहुत अच्छे से इसको कर सकते हैं। तो देखो समझते हैं भाई इसे कैसे सॉल्व करेंगे। कभी भी आपको देखो, अब हमें निकालना क्या है, वी निकालना है। आपको लेंस फॉर्मूला पता होना चाहिए जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा ईजी है। One upon F is equals to one upon V minus one upon U. अगर आपको ये पता है तो इस क्वेश्चन को आप आराम से कर सकते हैं, ठीक है। तो अब कैसे करेंगे भाई इसे सॉल्व, देखो भाई हमें टोटल एफ चाहिए इन दोनों की फोकस दूरी टोटल, लेकिन हमारे पास एफ वन और एफ टू अलग अलग दे रखी है, तो हम सबसे पहले क्या कर लेते हैं, टोटल कर लेते हैं। तो हमारे पास एफ आ जाएगा और यू हमारे पास है, तो हम वी अलग से निकाल लेंगे, ठीक है भाई। तो सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा, फॉर्मूला देखना होगा कि one upon F is equals to क्या होता है, one upon F one plus one upon F two, है ना। जब दो फोकस दूरियाँ दे रखी हूँ, अब दो फोकस दूरियाँ दे रखी हैं तो हम क्या कर सकते हैं, इनकी वैल्यूज पुट कर सकते हैं। भाई देखो वन अपॉन एफ वन क्या लिख देंगे, वन अपॉन टेन, अब plus one upon F two, F two कितना, माइनस का पचास, तो ये माइनस का क्या हो जाएगा, पचास हो जाएगा, ठीक है भाई। समझ में आ गई मेरी बात। इसको सॉल्व कैसे करेंगे भाई, देखो इसको इधर सॉल्व कर लेते हैं, one upon ten minus one upon fifty, क्योंकि प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। आई मेरी बात समझ में, ये वाली चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब एलसीएम ले लेते हैं भाई। अब एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर लो, इसका मल्टीप्लाई इधर, इसका मल्टीप्लाई इधर, बहुत ईजी होता है। देखो पचास का गुणा दस में कर लो, पचास गुणा दस, पचास का इधर मल्टीप्लाई कर दो, माइनस दस का इधर मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा बेटा, पचास में से दस गए तो कितना बचेगा हमारे पास, चालीस बचेगा, है ना। और पचास गुणा दस नीचे चल रहा है, पचास गुणा दस, भाई एक जीरो से एक जीरो कट सकता है, है ना। अब चार से हमें क्या काटना है, पचास काटना है, या फिर मत काटो, आप ऐसे ही रहने दो, क्योंकि one upon F is equals to कितना हो गया, चार बट्टे में पचास। तो देखो दो चीज़ हो गई, एक तो वन अपॉन एफ, क्योंकि आपको वन अपॉन एफ की ही नीड है ऊपर, लेकिन एफ is equals to अगर आपको लिखना है तो वो क्या लिखोगे आप, पचास बटे चार लिख दो, या फिर इसमें इसका डिवाइड कर दो, तो पचास बटे चार सेंटीमीटर एफ आ गया। अब हमें इस फॉर्मूले में पुट कर देना है, क्योंकि देखो one upon F is equals to simple क्या है, चार बटे में पचास है, तो डायरेक्ट पुट कर दो, बहुत ही ईजी रहेगा, है ना। तो देखो कैसे पुट करेंगे बच्चों, देखो फॉर्मूला था one upon F is equals to one upon V minus one upon U, तो one upon F is equals to one upon V minus one upon U. तो हम क्या करेंगे, पहले वन अपॉन वी को सेपरेट कर लेते हैं भाई, तो वन अपॉन वी निकालना है, तो वन अपॉन वी को अकेला छोड़ दो और बाकी इसके पास जो माइनस वन अपॉन यू है उसको इधर भेज दो, ये माइनस का है उधर जाके प्लस का हो जाएगा, तो one upon F is plus one upon U हो गया। क्लियर है मेरी बात। अब वन अपॉन एफ, एफ कितना था, वन अपॉन एफ चार बटे पचास था, तो चार बटे में पचास आ गया, प्लस अब वन अपॉन यू, यू कितना है हमारे पास, हमने देखा था ऊपर यू कितना है हमारे पास, माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर, तो हम क्या करेंगे, इसे माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर लिख देंगे भाई। तो देखो माइनस का पच्चीस, तो वन अपॉन माइनस का पच्चीस सेंटीमीटर। देखना अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे, बहुत ही ईजी तरीके से सॉल्व करेंगे। देखो कैसे, हमने देखा चार बटे पचास और minus one upon twenty five. अब देखो भाई एलसीएम लेने में आपको दिक्कत आएगी, तो मैं एक इजी तरीका बता रहा हूँ आपको क्या करना है। कभी भी आपको कोई भी नंबर दिखे, जैसे वन अपॉन ट्वेंटी फाइव है भाई, इसमें हम कुछ भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि देखो मैंने टू का मल्टीप्लाई ऊपर किया, टू का मल्टीप्लाई नीचे किया, तो इसका मतलब क्या हुआ, टू से टू कट जाएगा, वही चीज़ रहेगी। तो हम ऐसा कर सकते हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि टू वन जा टू हो जाएगा ऊपर, और नीचे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव जा ट्वेंटी फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा, क्योंकि फिर एलसीएम सेम हो जाएगा, है ना। ये सिक्स क्लास की मैथ्स है। फोर अपॉन में फिफ्टी माइनस टू अपॉन में फिफ्टी, आई मेरी बात समझ में, क्लियर है ये वाली बात। तो कितना हो जाएगा बेटा, एलसीएम आ गया सेम, फिफ्टी ऊपर वालों को माइनस कर दो, फोर माइनस टू कितना हो जाएगा बेटा, टू, टू अपॉन में फिफ्टी, और टू का आधा मतलब फिफ्टी का आधा कितना हो जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। ये किसके बराबर चल रहा था, वन अपॉन वी के, तो वी इज इक्वल्स टू कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखा आपने कितना इजी है Numericals को इनको सॉल्व करना। तो हम लिख देंगे एंड में कि वस्तु का प्रतिबिंब लेंस युग्म से पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। ऐसे ही बहुत सारे इंपॉर्टेंट Numericals को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें भाई, है ना। और जिनको भी नीड है, आपके फ्रेंड्स या फिर जो भी हैं, उनको सबको आप भेजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। बहुत सारे डेरिवेशंस कराने हैं, बहुत सारे Numericals कराने हैं, और अगर आपको मैथ्स के क्वेश्चंस भी चाहिए, इंपॉर्टेंट मैथ्स के क्वेश्चन भी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि मैथ्स की वीडियो भी मैं जल्दी डालूंगा, ठीक है। Okay guys.